Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
अब समण संघ विद पीपल की दो दो भी मीटिंगें होने होने लगी हैं। आज दो मीटिंग रही और 26 तारीख को भी दो मीटिंग थी। ये सिलसिला अब आगे बढ़ेगा क्योंकि आज नागपुर में भी जो रमेश नामदेव पटके सर हैं, उन्होंने तीस तारीख की मीटिंग ली, एक मीटिंग की है, वो अपने हम यहाँ बताएँगे सभी को। और गीता गोरिया बहन जी ने एक कंसेप्ट बताया वहाँ पर, उनका साधुवाद सबने किया और उनका आज सबने जन्मदिन मनाया, ये बहुत अच्छा किया। क्योंकि कोई अगर महिला और अपना जन्मदिन भूल के और समाज का जन्मदिन अगर याद रखती है तो हमारे अच्छे दिन शुरू हो गए। और इस अच्छे दिन को हमें सेलिब्रेट करना चाहिए और ज़ोर से लगना चाहिए। हर व्यक्ति को एक प्रण करना चाहिए कि जिस दिन उसका जन्मदिन है उस दिन ज़रूर मीटिंग करे। इससे बेहतर कोई मौका या इससे बेहतर कोई बात हो नहीं सकती हमारे महापुरुषों के पूरे पूरे मिशन के लिए कि कोई व्यक्ति अपने जन्मदिन पर अपना जन्मदिन भूल के समाज का जन्मदिन याद रखे। आपने उनको साधुवाद दिया, लास्ट में एक बार उनको साधुवाद और देना, ये बहुत कमाल की बात है। और उससे भी कमाल की बात यह है कि कितनी जल्दी आठ महीने में सुधीर कुमार जैसे कर्मठ जो साथी हैं, जो समर संगी हैं, उन्होंने संघ को गाँव में पहुँचा दिया। एक दिन में गाँव में दो मीटिंग, तो आज समण संघ की चार मीटिंग हुई, दो गाँव में हुई, एक बहादुरगढ़ में हुई और एक नागपुर में हुई। यानी कि चार मीटिंग जिस दिन आपकी लग रही है तो ये चार से कम जाने वाली नहीं है। हर संडे में ये हज़ार मीटिंग कम से कम पहुंचेंगी अगर हम लोग इसी तरह इसको तन और मन से, धन की तो यहाँ आवश्यकता है नहीं, इसमें काम करते रहे तो हमारे अच्छे दिन आने से दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती, क्योंकि संघ कभी रुकता नहीं है। संघ को कोई नहीं रोक सकता। संघ तब रुकेगा जब संघ खुद रुकना चाहे। ये संघ की ताकत होती है और ये संघ की बात होती है। अगर ये संगठन में बदल गया या व्यक्तिवाद में बदल गया या नेतागिरी में बदल गया या ये पैसा इकट्ठा करने लगा तो संघ अपने आप को रोक लेता है, फिर वो अपने आप को संगठन में बदल लेता है और संगठन कभी आगे नहीं बढ़ता। संगठन के लोग आगे बढ़ते हैं, संगठन आगे नहीं बढ़ता। पूरे भारत की हिस्ट्री में कोई संगठन आगे नहीं बढ़ा, लोग आगे बढ़ गए। कोई एमपी बन गया, कोई एमएलए बन गया, कोई कोठी का मालिक बन गया, कोई कार का बन गया, कोई विदेश चला गया, किसी की मौज आ गई, कोई कुछ बन गया, पर संगठन खत्म होते चले गए, लोग आगे बढ़ते चले गए, संगठन खत्म होते चले गए और जनता खत्म होती गई। और बाबा साहब का जो पूरा का पूरा कारवां था, वो कारवां तो ज़मीन में गाड़ दिया।
उस ज़मीन में गड़े हुए कारवां को वो बार बार कहते हैं और झूठ बोलते हैं, बाबा तेरा मिशन अधूरा और हम करेंगे पूरा। और हमको बहकाते रहते हैं, अरे भैया पूरे की तो छोड़ो, वो जहाँ था वहीं छोड़ देते, वहीं रोक देते। बाबा साहब कितने दूरदर्शी थे कि उन्हें पता था कि निकम्मे लोग हैं, तेरा नाम ले लेके ये दुनिया में गाएँगे और कारवां को खत्म करके आ जाएँगे। और वही हो रहा है, हर झंडे पे, हर गाड़ी पे, हर डंडे पे बाबा साहब का फ़ोटो लगा रखा है और कारवां की कोई नहीं देखता कि कारवां चला क्या गया। हाँ उनकी कार बहुत बड़ी चल रही है, कारवां तो जहाँ गया वहाँ चला गया, पर कार उनकी बड़ी होती गई, छोटी कार फिर बड़ी कार फिर बड़ी कार, और अब तो ट्रक के साइज़ की कार में घूमते हैं वो लोग, और वो बीच में से खिड़की खुली होती है, उसमें से चेहरा बाहर निकाल निकाल के दुनिया भर को दिखाते हैं कि देखो बाबा साहब के कारवां को हमने कार में बदल दिया। ये कारवां जो कार में बदला है, अब जो समण संघ आया है, ये समण संघ दोबारा से कारवां है। इस समण संघ ने आपको बहुत सारी सारी चीज़ें दी हैं और बहुत गजब की चीज़ें दी हैं। वो गजब की जो सारी चीज़ें हैं, अगर आप उनको एक बार ध्यान से देख लोगे तो आपको पता चलेगा कि वो कमाल की चीज़ें जो आपको प्राप्त हुई हैं, जो आपने इकट्ठा की हैं, आपने बुज़ुर्गों के पुराने, हमारे दादा परदादा के पुराने इकट्ठे रहने की टेक्निक को ढूंढ लिया। यानी कि हम कैसे इकट्ठे हो सकते हैं, वो हमारे ऊपर से कलंक चला गया, जो लोग कहते थे कि हम इकट्ठे नहीं रहते, यानी कि इकट्ठे रहने का जो कलंक है वो चला गया और वो इकट्ठे रहने की कला हमारे पास आ गई। और कैसी कला आई कि बिना पैसे के इकट्ठा होना सीख लिया। दुनिया ताज्जुब करती है, यहाँ जो आते हैं, जो नए लोग आते हैं, वो कहते हैं जी कि बिना पैसे के कैसे इकट्ठे हो जाओगे। तो पढ़े लिखे जो बुद्धिजीवी लोग हैं, जो डॉक्टर हैं, जो साधारण लोग हैं, उन्होंने इकट्ठा करके दिखाया। देखो साढ़े तीन सौ इकट्ठे हुए ना हम बिना पैसे के, बिना पैसे के इकट्ठे हुए। अगर कोई एक चंदे की पर्ची दिखा दे कहीं तो समण संघ उस दिन खत्म हो जाएगा। एक चंदे की पर्ची छपी हुई नहीं दिखा सकता, कटने की तो बात दूर है, कोई फोन रिकॉर्डिंग नहीं दिखा सकता कि किसी से चंदे का पैसा मांगा हो, एक फोन कॉल नहीं दिखा सकता रिकॉर्डिंग की। ये गारंटी है इस बात की कि पैसे नहीं लिए जाते। तो क्या होता है, काम तो चला, वहाँ लोगों ने खाना भी खाया, लोग आए। तो समण संघ ने एक चीज और सीखी पिछले 2021 के अंदर कि अपना खाना खाएँगे और आँख से आँख मिला के बात करेंगे। तो अपना खाना लेके आते हैं, आज गीता गोरिया बहन जी अपना खाना लेके गई हैं, सब लोग अपना खाना लेके आते हैं और मिलके खाएँगे, अकेले अकेले नहीं खाएँगे। अकेला अकेला खाता है तो खुदगर्ज होता है, वो संगी नहीं हो सकता, वो तो संगठन वाला हो सकता है कि कोने में बैठ के खाएगा। सबका खाना मिलाते हैं तो खाना दान हो गया, संग दाना हो गया, संग दान हो गया, खाना संघ को चला गया।
अब जितना हिस्से में आएगा उतना मिलेगा, ज़्यादा है तो ज़्यादा मिलेगा, कम है तो कम मिलेगा। दिल्ली में हुआ, दिल्ली में शुरू में जब पहली बार संघदान में खाना मंगाया गया तो खाना इकट्ठा हुआ, तो ऐसा लगा कि खाना शायद कम तो नहीं आया। तो ये हुआ कि भाई सब लोग पहले एक एक पराठा लेंगे, और कमाल की बात यह है कि किसी ने एक से ज्यादा पराठा लिया नहीं, और फिर दोबारा में जो पराठे बचे फिर एक एक लिया, मगर खाना इतना था मिल बांट के खाया कि खाना फिर भी ज्यादा हो गया। तो वहां जो लेबर वगैरह थी रास्ते में उसको खाना दे दिया। तो संघ दाना आज तक कभी कम ही नहीं पड़ा। इतनी सारी मीटिंग हो गई खाने की। ये हमारे बुजुर्गों का आशीर्वाद और ये बुजुर्गों की जो हमारी परंपरा है ये बड़ी कमाल की है। इसमें किसी के घर में खाना कम नहीं पड़ सकता और संघ का खाना तो कभी पड़ेगा ही नहीं कम। तो ये हमने संघ में आपस में मिल बैठ के खाना खाना सीखा 2021 के अंदर, ये हमने इकट्ठा किया। तो संघ से हमको विश्वास मिला, संघ से विश्वास मिला। लोग कहते हैं कि संघ में विश्वास है, संघ में विश्वास नहीं है, संघ से विश्वास मिलता है। संघ बना तो लोगों के खून बढ़ने शुरू हो गए कि हमारा संघ है, अपना संघ है, पुराना संघ आ गया। और जो संघ से हमें विश्वास मिला उस विश्वास से हमारी शक्ति कई गुना बढ़ गई, और वो इतनी इतनी शक्ति बढ़ गई कि हमारी नर की तो बात छोड़ो, जो नारी हैं वो कितनी तेजी से काम कर रही हैं। ये जाके कोई देखे, यहाँ मीटिंग में आके देखे तो ताज्जुब होगा कि सात महीने में पूरे भारत में कहीं ऐसा चमत्कार नहीं होता जैसा यहाँ हुआ है। सात महीने में तो लोगों के सात आदमी नहीं जुड़ते, यहाँ तो इतनी बड़ी बड़ी मीटिंगें हो रही हैं और खुद अपने आप हो रही हैं। कोई नहीं कहता किसी को मीटिंग के लिए, सबको ये समझ है कि जुड़ेंगे तो जीतेंगे, और जुड़ने का फार्मूला है कि लोगों को जोड़ना है, तो निकलना पड़ेगा, तो जाना पड़ेगा। तो नियम बना लिया कि भाई साथ चलेंगे तो अपना अपना खर्चा लेके चलेंगे, किसी की गाड़ी में बैठेंगे तो उसका पेट्रोल, उसका जो टोल है वो देंगे और पूरा खर्चा अपना देंगे, चाहे साइकिल से चाहे चाहे घोड़े जाए तो अपने खर्चे से जाएंगे। तो सब लोग अपने अपने खर्चे से जाना शुरू हो गए, तो खर्चा कहाँ होगा? तो डॉक्टरों का भी कोई खर्चा नहीं हुआ, सब लोग अपने खर्चे से गए। तो वहां कहा कि भाई अपना खाना लेके आ नहीं सकते, डॉक्टर हैं, बिजी हैं, तो भाई खाना होटल से आ जाएगा। तो एक रिजोर्ट्स बुक कर लिया, तो खाने का बैठने का डॉक्टर्स ने वहां बोले कि हजार रुपया लेंगे, जो बचेगा वापस कर देंगे, और ज्यादा खर्च कर दिया हमने तो हमारी जिम्मेदारी, हम पैसा नहीं लेंगे। तो डॉक्टरों ने इतनी समझदारी दिखाई कि उस दिए हुए हजार रुपए में से एक सौ चालीस रुपए उनतालीस पैसे हर आदमी के वापस जा रहे हैं। लो भैया, जिन्होंने लिया था अपना पैसा ले लो। तो कई समझदार साथियों ने कहा संघ में डाल दो, खर्चे में डाल दो, और भी खर्चे आएंगे। तो समझदार लोगों की बात तो ठीक है, मगर संघ तो पैसा लेता नहीं, संघ का तो कोई अकाउंट होता नहीं, तो पैसे को रखोगे कहाँ? और फिर जो आदमी अपने पैसे से खर्च करता है, जो समण संघी अपना खर्च करता है, वो मना कब करता है अपने खर्च के लिए? तो उनका पैसा उनको वापस होना चाहिए, तो उनका पैसा उनको वापस जा रहा है। पूरी दुनिया में पहली हिस्ट्री है ऐसी जो बुद्ध के समण संघ से पहले और बुद्ध के समण संघ के बाद अब हो रही है। बुद्ध के समण संघ में ऐसा होता था कि सब लोग अपना अपना खाना लेके आते थे, साथ खाते थे और अपने अपनी चीजों से आते थे और जो कुछ बट गया वो बराबर वापस में ले जाते थे। जैसे खाना बच गया और आधी आधी रोटी हिस्से में आई तो ले गए या किसी को दे दी, तो सब बराबर बराबर होता था, जिसका जो है वो ले जाओ, कोई इकट्ठा नहीं करता था, कोई लेकर नहीं जाता था। तो यहाँ कोई किसी का पैसा रखने को तैयार ही नहीं है। साफ कह दिया नहीं आपका पैसा है, आपके घर पहुंचेगा, अकाउंट नंबर दे दो, पहुंच जाएगा। पैसा पहुंचना शुरू हो गया। ये मिसालें संघ में मिलती हैं आपको, संगठन में नहीं मिलेंगी। संगठन में तो बचा पैसा है तो पार्टी होगी ना, किस बात की पार्टी होगी? हमने बहुत बढ़िया कार्यक्रम लगाया तो एक सेलिब्रेशन होगा, तो फॉलो अप पार्टी होगी, तो पार्टी कर लेते हैं लोग। और कैसी पार्टी है वो तो आप सबको जानते हैं, मैं यहाँ क्यों अपनी जवान को खराब करूं, मगर यहाँ ऐसा नहीं होता। तो ये नियम जो संघ के आपने 2021 में खोजे हैं और जो निकाले हैं और जो खोदे हैं जो पुराने, ये वो कमाल के नियम हैं जो आपको बढ़ने से रोक नहीं सकते, दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकते, क्योंकि आप बिना पैसे के इकट्ठा होना सीख गए, आप बिना नेता के इकट्ठा होना सीख गए। 2021 में कोई नेता नहीं आया, कोई नेता हमारी मंच पे, मंच तो लगती नहीं कहीं, तो कोई नहीं आया, और जो नेता बन के आया वो गुड बाय करके खुद चला गया, क्योंकि यहाँ लोग 2021 में जमीन पे बैठना सीख गए। जमीन पे बैठते हैं, फर्श पे बैठते हैं, तो फर्श पे बैठना तो आ जा, तो नेता कहाँ फर्श पे बैठेगा, वो तो बड़ा आदमी है, कोई बहुत बड़ा आदमी आता तो बैठता नहीं। तो हम तो समण संगी हैं, पुराने हैं, हमें तो जमीन से, हम तो जमीन के व्यक्ति हैं और जमीन पर चिपक के रहते हैं, तो जमीन से चिपक गए तो बढ़ गए आगे, सुरक्षित हो गए। हमें तो अगर आप ये कहें कि जमीन ने हमें दोबारा से याद कर लिया और हमने जमीन को याद कर लिया और हम जमीन के आदमी हो गए, तो वो गुण 2021 में हमने सीख लिया। और यहाँ नर को सर और नारी को बहन जी कहना भी सीख लिया हमने 2021 में। यहाँ हर व्यक्ति, कुछ लोग अभी भी आदत में आते हैं, मैडम मैडम बोलते हैं, मदाम मदाम बोलते हैं, हमारे शब्द नहीं है मैडम मदाम, हमारे तो बहन है शब्द, हम तो बहन बोलते हैं अपनी सभी बहन बेटी को, बहन बेटी क्या ही बोला जाता है। और चूंकि सर एक ऐसा शब्द है जो हमारे लोग इसको दफ्तरों में इस्तेमाल करते हैं, तो यहाँ हाउस ने पास किया कि नर को सर कहेंगे और बाकी जितने भी फीमेल हैं उनको बहन जी कहेंगे। तो 2021 में हमने ये भी सीख लिया, ये 2021 की उपलब्धि है। और देश विदेश के भाइयों से 7 महीने में अब तो इंटरनेशनल समण संघ का प्रावधान आने वाला है, समण संघ इंटरनेशनल बनने वाला है, यानी देश विदेश में आपकी जान पहचान, और जब भी आपका बच्चा जाएगा देश विदेश में तो उसका फायदा होगा, वरना वो लोग यहाँ आएंगे आपको फायदा देंगे। तो जुड़ना और जुड़ना सीखा, ये चीजें हमने इकट्ठी की हैं सारी सारी, तो हमने कुछ छोड़ भी दिया। ऐसा नहीं है कि 2021 में हमने छोड़ा नहीं है, 2021 में हमने बहुत कुछ छोड़ा है। हमने मंच छोड़ दी, हमने माला छोड़ दी, हमने माइक छोड़ दिया। कितना चिपका हुआ था माइक के, तो हम मरीज थे, एक बार माइक मिल जाए तो हमारे जो लोग हैं छोड़ते कहाँ हैं, पूरा गला साफ करके जाते हैं, चाहे सामने वाले भग जाएं, चाहे खाली दरी रह जाए, चाहे खाली टेंट वाला रह जाए। वो बीमारी समण संघ में नहीं आई और वो आ भी नहीं सकती, क्योंकि इसका नियम बन गया मंच माला माइक हम छोड़ दिया। तो हमने क्या छोड़ दिया? वीआईपी और वीवीआईपी कल्चर छोड़ दिया।
तुम वीआईपी और समाज की बहुत अच्छी बात है भैया, वीवीआईपी और समाज की बहुत अच्छी बात है, मगर समण संघ में तो वीवीआईपी और वीवीआईपी साधारण लोग होते हैं। यहाँ तो जो समण संघीय सारे के सारे वीआईपी हैं, जो समण संघीय सारे के सारे वीवीआईपी हैं। अब भैया अगर सारे के सारे वीआईपी हैं और सारे के सारे वीवीआईपी हैं तो तुम कैसे वीआईपी, तो इन्हीं के साथ बैठ जाओ। अब वो क्या, हम तो अलग तरह के वीआईपी हैं, हम क्यों बैठे? तो फिर समण संघ की कल्चर वीआईपी और वीवीआईपी से खत्म होके पूरी समानता पर आधारित होगी। अगर होंगे तो सारे वीवीआईपी होंगे, सारे समण संघी, और नहीं तो कोई नहीं होगा। तो ये बात हम छोड़ दिया, हमने छोड़ दिया। कुछ लोगों को तकलीफ होती है, बाद में आ जाएंगे, क्योंकि वीवीआईपी कल्चर ने और वीआईपी कल्चर ने बड़ा नुकसान हमारा किया है। तो हमने एक चीज और छोड़ी, हमने चंदे का धंधा छोड़ दिया, यानी कि हम किसी भी हालत में चंदा ना लेंगे और ना देंगे। देते तो हम है ही नहीं, हमने देना भी छोड़ दिया, ये बीमारी भी हमने छोड़ दी, क्योंकि किस किस को दें, चार लाख संगठन एक्टिवेट है और उनतीस लाख है और फायदा होता नहीं, तो ये भी काम छोड़ दिया दो हज़ार इक्कीस में। ये दो हज़ार इक्कीस की अचीवमेंट चल रही है हमारी, जो हमने सात महीने और आठ महीने के अंदर प्राप्त की है। तो हमने एक और भी चीज छोड़ दी, हमने नेतागिरी भी छोड़ दी। भाई नेतागिरी का हमने क्या करना है, हमने प्रधानी छोड़ दी, हमने नेतागिरी छोड़ दी, हमने जो पद और प्रतिष्ठा थी वो छोड़ दी, तो ये बीमारियां भी हमने सारी की सारी छोड़ दी। तो हमने अहम छोड़ दिया, मैं और मेरा छोड़ दिया, तू और तेरा भी छोड़ दिया, हमसे आ गए, वी से आ गए, हम हो गए, तो समर संगी हो गए। ये सबसे बड़ी अचीवमेंट है कि हमारा जो ईगो और अहम है और पद और प्रतिष्ठा और मान और सम्मान और अभिमान है, वो सब हमने लात मार दिया दो हज़ार इक्कीस में, उससे भी हमने अलविदा कर दिया। दो हज़ार इक्कीस अपने साथ लेके उसको चला गया, भस्म कर दिया। और एक चीज जो हमने सबसे मार के सीखी, वो सीखी हमने लोगों पे और संगठनों पे और लोगों पे विश्वास, उनका इंतजार करना और उनके भरोसे रहना, यानी हम उनके भरोसे से अपने भरोसे आ गए। ये सबसे बड़ा काम हुआ है। जो व्यक्ति अपने भरोसे आ जाता है, पूरी कायनात, पूरी प्रकृति, पूरी नेचर उसकी मदद करती है। इस नियम को आप आजमा लेना। आज आप अपने भरोसे खड़े हो गए हो तो यहाँ दो सौ चार लोग आ गए, और जो लोग दूसरों के भरोसे खड़े होते हैं उनके यहाँ तीस लोग और बीस लोग नहीं होते। और ये आपके लोग बहुत तेज से बढ़ने वाले हैं, क्योंकि यहाँ एक परिवार बन गया, एक समण संघ हमारा पुराना जो हमारे खून में था, जो हमारे बुद्ध से पहले था, जो हमारे सम्राट ashok से पहले था, जो हमारे बाबा साहब Ambedkar से पहले था, वो समण संघ हमने दो हज़ार इक्कीस में खोद के जड़ से निकाल लिया बाहर, और उसके नियम day by day, day by day, day by day दे रखे हैं हमारे महापुरुषों ने। वही नियम आते हैं, यहाँ कोई नया नियम नहीं बनता, सब संघ बनाता है। पहले भी संघ बनाता था, नियम बनने की प्रक्रिया संघ से होती है। कितना ही बड़ा कोई सवाल आ जाए, आप कह सकते हो जो संघ तय करेगा वो मानेंगे। इसको छोटे-छोटे गांव में तो आज भी करते हैं, जो पंचायत करेगी वो मानेंगे। मगर ये पंचायतें थोड़ी सी खाप की हो गई, जाति की हो गई तो नुकसान हो गया। पहले पंचायत खाली गांव की और कबीले की होती थी तो फायदा होता था। ये सारी की सारी चीजें आई और ये सारी की सारी सारी की सारी चीजें आने से ये बड़ा हमारा फायदा हुआ। इन चीजों को हमने छोड़ा और इन चीजों से निजात पाई। ये 2021 की हमारी बहुत बड़ी उपलब्धि है और इस उपलब्धि की वजह से बहुत ज्यादा हमें फायदा होने वाला है। क्या फायदा होने वाला है? एक फायदा आपको आज यहाँ बताता हूं, वैसे तो सारे सारे फायदे रोज बताता हूं। मध्य प्रदेश के अंदर हमारी एक बहन के साथ में बलात्कार हुआ, उसको मार, उसको काट दिया, उसको मार दिया। तो काट के मारने के बाद में, उसका बलात्कार करने के बाद में, रात को जलाने के बाद में वहां लोग जाते हैं और वहां गाड़ियां पे गाड़ियां जाती हैं, प्रशासन पे प्रशासन आता है, पुलिस पे पुलिस आती है। तो वहां दुख बांटने के लिए आते हैं, वहां पहरा लग जाता है, वहां कर्फ्यू लग जाता है, उनको आने नहीं देते हैं। तो वो अपने साथ में यूट्यूबर लेके जाते हैं या अपनी वीडियो खुद बनाते हैं और वो वीडियो बना के डालते हैं कि हमारी इस बहन के साथ ऐसा हुआ, वैसा हुआ, हम ये कर देंगे, वो कर देंगे। फिर वो फोटो खिंचवा के जाते हैं, अपनी गाड़ी में आते हैं, परिवार से मिलने की कोशिश करते हैं, परिवार से मिले या ना मिले, या फोटो खिंचवाए, सांत्वना दी, फिर चले गए। फिर दूसरा आता है, फिर वो भी यही काम करता है, वो भी कुछ कहता है, वो भी आश्वासन देता है, वो भी फोटो खिंचवाता है, वो भी मीडिया में बोलता है, फिर वो चला जाता है। फिर तीसरा आता है, फिर चौथा आ जाता है, फिर शाम हो जाती है, फिर अगला दिन आता है, फिर गाड़ियां आती हैं, फिर कोई नेता आता है, फिर नया नेता आता है, फिर कोई लड़का आता है, फिर कोई नेता आता है, फिर कोई नेती आती है, फिर चले जाते हैं। फिर तीसरा दिन आता है, फिर कम हो जाते हैं, चौथे दिन और कम हो जाते हैं। फिर घटना घटती है हमारे यहाँ कैंट के अंदर, यहाँ एक छोटी लड़की को एक मंदिर में ले जाके बलात्कार करते हैं, उसका शोर मचता है। तो वहां पहले दिन नेता आते हैं, एक आता है, दो आते हैं, तीन आते हैं, फिर वो धरना लगाते हैं, फिर वो अलग अलग अपना यूट्यूब बनाते हैं, फिर वो अलग अलग बाइट देते हैं, फिर वो अलग अलग बोलते हैं, फिर वहां एक टेंट लगता है, फिर अगले दिन वहां दो टेंट लग जाते हैं, फिर वहां दो नेता हो जाते हैं, दोनों अलग अलग बैठते हैं, फिर वहां आपस में लड़ाई होती है। ये जो हो रहा है, ये जब चलता है तो कहते हैं, हमारे जैसे आदमी से कहते हैं वहां बलात्कार हुआ, वहां मर्डर हुआ, वहां ऐसा हुआ, आप नहीं आए सुधीर जी, आपका वी द पीपल से कोई नहीं आया, आपका समण संघ से कोई नहीं आया। तो हम कहते हैं कि भाई हम लाशों पे फोटो खिंचवाने नहीं जाते, वो दुख का विषय है। और ये लाशें एक के बाद एक के बाद गिर रही हैं और तुम लाशों पे राज कर रहे हो, तुम लाशों पे नेतागिरी कर रहे हो, तुमको शर्म नहीं आती, हमको आती है। तो वो नाराज हो जाते हैं, कहते हैं हमको ऐसा कह दिया, हम उनके दुख में शामिल नहीं होंगे, आप तो गए नहीं, हम उनके दुख में शामिल होते हैं और आप हमको ऐसे कह रहे हैं। अरे भैया, जिसके दुख में शामिल होते हैं उसमें इकट्ठे होके जाते हैं।
तुम अगर इकट्ठे होके चले जाते तो उसका दुख कम हो जाता, उसका कुछ मान बढ़ जाता, कुछ समाज का दुख हो जाता, तो अगला बलात्कार नहीं होता, तो अगली हत्या नहीं होती। तुम अलग अलग गए तो हत्या करने वाले को और मारने वाले को ये पता है कि तो अलग अलग हैं, मैं हत्या कर जाऊँगा, मैं बलात्कार कर जाऊँगा, तो ये अलग अलग आएँगे और अलग अलग आके मेरा क्या बिगाड़ेंगे। तो तुम तो हत्या में सहायक हो, तुम तो हत्याएँ बढ़वा रहे हो, तुम तो बलात्कार बढ़वा रहे हो। तुम समाज में जब जाते हो, जब हत्या और बलात्कार हो जाती है, तो हत्या और बलात्कार होने के बाद तुम जाते हो तो तुमको ये समझ में नहीं आता कि अगर तुम सारे इकट्ठे होके उस गाँव के आदमी तक ये मैसेज भी पहुँचा देते कि तू चिंता मत करना, हम तेरे पीछे खड़े हुए हैं और तेरा पूरा समाज इकट्ठा है और साथ है, तो हत्या करने वाले की और बलात्कार करने वाले की हिम्मत नहीं होती और ये जिंदगी में बलात्कार नहीं होता। तो तुम्हारे लिए तो भैया ये व्यापार है, धंधा है, तुम्हारा कच्चा माल है। अगर हत्या और बलात्कार बंद हो गए तो तुम नेतागिरी किस पे करोगे, तुम सहानुभूति कहाँ करने जाओगे, तुम फोटो खिंचवाने जाओगे? क्या तुमको इतनी अकल नहीं है कि तुम अगर पहले इकट्ठे हो जाओ तो हत्या नहीं होगी? तुम अपने घर में तो पहले इकट्ठे हो जाते हो और समाज में इकट्ठे नहीं होते हो। तुम्हारे घर का नंबर आता है तो तुम सारे इकट्ठे होके और बचा लेते हो, जब समाज का नंबर आता है तो तुम जाते हो हत्या के बाद में। तो संघ वो काम नहीं कर सकता, क्योंकि संघ के समय कोई हत्या नहीं होती थी और संघ के समय कोई बलात्कार नहीं हुआ। पूरी हिस्ट्री है बुद्ध की और पूरी हिस्ट्री ashok की कि आज तक एक बलात्कार की हिस्ट्री दिखा दे, अगर कोई एक हत्या की हिस्ट्री दिखा दे, ये तब हुआ है जब संघ टूटा है। और संघ टूटने के बाद में लगातार लगातार बढ़ते जा रहे हैं और ये इतने बढ़ गए, इतने बढ़ गए हैं कि लगातार लगातार एक हत्या होती है, दूसरी हत्या होती है, एक बलात्कार होता है, दूसरा होता है। ये तो जो पता चल जाते हैं वो पता चल जाते हैं, और जिनकी हवा नहीं आती हम तक वो तो हजारों में है, वो तो लाखों में जिनकी एफआईआर तक नहीं होती, क्योंकि संघ नहीं है। जिसका संग नहीं होता वो रोज पिटेगा, उसका रोज बलात्कार होता है। इसलिए संघ होना हमारे लिए जीवन का मरने का और जीने का प्रश्न है। संघ हमारे लिए राजनीति का प्रश्न नहीं है। जो लोग यहाँ राजनीति आते हैं और जो यहाँ के कहते हैं कि तुम्हारा राजनीतिक एजेंडा क्या है, राजनीति संघ के पैरों की गुलाम होती है, पैरों के अंदर पड़ी रहती है। किसी को समझ नहीं आता है तो बुद्ध के समय संघ में राजा पैरों में और नीचे साथ बैठा करते थे, उसको समझ ले, उसको देख ले, उसको जान ले। इसलिए समण संघ ही हमारी पूरी ताकत है और समण संघ हमारी शक्ति है। ये संघ का कॉन्सेप्ट हमें जो 2021 में मिला है, इसका प्रण करना है कि 2022 में हम अपने इस समण संघ को जितनी जल्दी लोगों तक पहुँचा सकते हैं, अपने बच्चों के बलात्कार को और हत्या को बचा सकते हैं। ये एक फायदा है इसका, इसके अनगिनत फायदे हैं, इसका एक नुकसान नहीं है। इकट्ठे होने का दुनिया में कोई आदमी अगर बता दे कि एक नुकसान है तो हम समण संघ को उसी दिन प्रस्ताव पास कर देंगे कि इसमें नुकसान होता है, इसको बंद कर दो। मगर कोई बता नहीं सकता कि इकट्ठे होने का नुकसान है, कि क्योंकि ये प्राकृतिक नियम है, प्राकृतिक रूल है। इसलिए हर व्यक्ति को यहाँ काम करना पड़ेगा, हर समण संघी को काम करना पड़ेगा। समण संघ में पद ही नहीं है तो पदाधिकारी काम क्या करेगा? तो समण संघ जब सबका है और सारे समण संघ की हैं तो सबको काम करना पड़ेगा और अपनी मौत से और अपने बलात्कार से पहले इकट्ठा होना पड़ेगा।
जो पहले इकट्ठे हो जाएँगे उनका ज़िंदगी में कोई बाल बांका नहीं कर सकता, और जो इकट्ठे नहीं होंगे और जो बाद में जाके मौत पे जाके नाटक करेंगे और लाशों पर व्यापार करेंगे और राजनीति करेंगे, उनके बच्चों के साथ और उनके महिलाओं के साथ हर रोज ये ड्रामा होगा, क्योंकि करने वाले को पता है कि ये अलग अलग आते हैं और ये अलग अलग फ़ोटो खिंचवा के चले जाते हैं। इसलिए समण संघ को बहुत बारीकी से समझना चाहिए। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, मैं एक एक करके एक एक करके सारे सारे महापुरुषों ने दिए हैं। मैं कोई पढ़ के या या कहीं से कुछ ऐसे नया बना के नहीं लेके आता। थोड़ा सा अगर चिंतन मनन करेंगे तो आपको सारा रात में जाके सोचिए कि इकट्ठे होने कितने फ़ायदे हैं, तो मुझसे अच्छा बोल देंगे, मुझसे अच्छा बता देंगे, मेरी गारंटी है। सोचना शुरू कीजिए, करना शुरू कीजिए। तो यहाँ जितने लोग काम कर रहे हैं उन लोगों को इस काम को और तेज़ी से बढ़ाना है। 2022 में कोशिश ये करनी है कि हम सारा काम 2022 में खत्म कर लें, 2023 का इंतज़ार ना करें। तो हर व्यक्ति को टारगेट बनाने हैं, हर व्यक्ति को एक लक्ष्य बनाना है कि उसको लगातार जोड़ते रहना है। ठीक ऐसे जैसे बाज जो होता है, बाज इतना अपने काम में शातिर होता है कि ऊपर की चट्टान में बैठा हुआ होता है, उसकी आँख इतनी तेज होती है कि वो मांस के छोटे से टुकड़े को भी देख लेता है। इतने बड़े पहाड़ पर बैठकर भी कहाँ मांस का छोटा सा टुकड़ा पड़ा हुआ है, क्योंकि उसका लक्ष्य है, उसका टारगेट है। बस ऐसे ही टारगेट आपने रखना है कि आपने हर समय ये देखना है कि कौन सा व्यक्ति है जिसमें थोड़ी सी भी ऐसी एक इकट्ठा होने की भावना है, कौन सा ऐसा व्यक्ति है, कौन सी ऐसी महिला है जिसमें थोड़ा भी समझदारी है, कौन सा ऐसा व्यक्ति है जो काम करते करते, अच्छा काम करते करते थक गया है और दोबारा से स्टार्ट लेना चाहता है, दोबारा शुरू करना चाहता है, कौन सा ऐसा रिश्तेदार है जो जो जय भीम करता है, जो नमो बुद्धाय करता है, जो जय संविधान करता है, कौन सा ऐसा व्यक्ति है जो बाबा साहब के आदर्श पे चलता है। उसको बात बतानी है। बात बताना पहला स्टेप है, माने या ना माने उसकी चिंता मत करो। उसकी वो बहुत ज़्यादा थके हुए लोग हैं, संगठनों ने इतना थका दिया है कि वो लोग बिल्कुल मायूस हो चुके हैं, तो मायूसी को दूर करना काम है। तो जूम पर आए या हम उसके घर जाएँ या वो हमारे घर आए या हमें बीच में मिले, कहीं मिले, मिलना ज़रूर है, क्योंकि मिलेंगे नहीं तो बात को बताएँगे कैसे। तो वीडियो भेजिए, तो अपनी वीडियो बनाइए। अभी यहाँ पर एक सुविधा और हो गई है समर संघ में कि आपकी कोई कविता है, आपकी कोई वीडियो है तो आप भेज दीजिए। यहाँ जितने नाम हैं आप यहाँ उनको भेज दीजिए, जो भी आपके कॉन्टेक्ट में है। यहाँ एक कंप्यूटर ऑपरेटर आ गई हैं, वो यहाँ आपका काम यहाँ करेंगी तो वो आपका वीडियो बना के जारी करेंगी, आपकी पोस्ट बना के करेंगी। जैसे यहाँ गाँव की मीटिंग लगनी है तो उनसे बैनर बनवा लें। अब बैनर क्योंकि काम बढ़ गया है तो एम्प्लॉय रखे हुए हैं, तो आप उनसे अपना बैनर बनवा लें, अपनी पोस्ट बनवा लें, अपना डीपी बनवा लें, अपना फ़ोटो लगवा के वी the people समण संघ लिखवा लें, जैसे यहाँ कई लोगों के लिखे हुए हैं, जैसे यहाँ प्रकाश सिंह जी का लिखा हुआ है, उन्होंने अपना फ़ोटो लगवा के समण संघ लिखा है, ऐसा बनवा लें। आप खुद बना सकते हैं तो बना लें, नहीं तो वो जो एम्प्लॉय है उससे बनवा लें। अभी एम्प्लॉइयों की संख्या धीरे धीरे और बढ़ेगी। कुछ एम्प्लॉय महाराष्ट्र में जान आने वाले हैं, कुछ यूपी में और आने वाले हैं, कुछ दिल्ली में और आने वाले हैं। ये धीरे धीरे काम बढ़ेगा। काम बढ़ेगा तो हम बचेंगे, और हमारा ये जो आदर्श और जो सिस्टम है वो ऐसा का ऐसा, जैसा समण संघ में वैसा का वैसा रहेगा।
इस विश्वास के साथ में काम को बहुत तेज़ी से आगे बढ़ाना है और लगातार सतर्क रहना है, तर्क करना है और वितर्क करना है। कभी कभी कोई भी समण संघ में आपको मूल बातों से हटके कोई बात दिखाई दे तो तुरंत रोकनी है, तुरंत टोकनी है, क्योंकि यहाँ पदाधिकारी नहीं है, यहाँ रोकने वाले भी आप हैं और करने वाले भी आप हैं। तो करना भी आपने है तो रोकना भी आपने है। तो गिद्ध की तरह आपने या बाज की तरह आपने या शेर की तरह आपने या बांग की तरह आपने आपने अपने लक्ष्य को देखना है ध्यान से। कौन सा लक्ष्य आपका है कि जुड़ने और जोड़ने का है, और जुड़ने और जोड़ने के लक्ष्य को 24 घंटे दिमाग में रखना है। 24 घंटे कहीं भी है उसके बारे में सोचना है और एक अच्छे स्मार्ट व्यक्ति की तरह आपने एक डायरी रखनी है, डायरी ज़रूर रखनी है। हर व्यक्ति डायरी रखे और एक पेन हमेशा रखे या मोबाइल में रिकॉर्ड कर ले कि जब भी याद आए कि ये व्यक्ति काम का इससे मिलना है, या जब भी कोई विचार आता है उसको नोट कर ले, उसको लिख ले और इसको लिखता रहे कितना काम हुआ है, किसने कितना काम किया है, उसका एक हिस्ट्री बनाते रहे। हरियाणा के अंदर एक दिन में तीन मीटिंग लग गई और एक नागपुर में लग गई। हरियाणा की मीटिंग मेरे ख्याल में सबसे ज्यादा तेजी से जा रही है, क्योंकि पहले नंबर पर दिल्ली की है, दूसरे नंबर पर उत्तर प्रदेश की है और तीसरे नंबर पर हरियाणा की है। अब शायद हरियाणा की आगे बढ़ने वाली है। अच्छी बात है कि किस स्टेट की कितनी जाती है, मगर हर व्यक्ति जो मीटिंग करा रहा है वो अपनी एक हिस्ट्री बना के रखे, उसको डायरी में लिखते रहिए, बहुत जरूरी है, क्योंकि यहाँ हर तीन महीने में आपसे काम मांगा जाएगा, वो काम लिखा जा रहा है कि कब कब किस किस डेट में कौन कौन सी मीटिंग हुई, पहली मीटिंग कब लगी, दूसरी कब लगी, किसने लगवाई, कितने लोग आए, कितने लोग उसमें स्पोक बनने के लिए, यानी कि काम अच्छी तरह से समझ के करने के लिए तैयार हुए। जो नहीं कर पाए वो क्या नहीं समझ पाए तो कोई और समझाएगा उनको, तो कोई और समझाएगा उनको। समझना तो पड़ेगा, समझाना तो पड़ेगा। इसलिए हर व्यक्ति अपनी डायरी रखे, अपना मेंटेन करे, फोटो खींचता रहे, अपनी वीडियो बनाता रहे और उन फोटो को और वीडियो को लगातार लगातार भेजता रहे। ये समण संघ के नियम है जो पानीपत की मीटिंग में, पानीपत के हाउस में पास हो चुके हैं। हर व्यक्ति को प्रचार में उतरना है, हर व्यक्ति को वीडियो बनानी है, हर व्यक्ति को ऑडियो बनानी है, हर व्यक्ति को अपने फोटो खींच के भेजने हैं, हर व्यक्ति को आगे आना है, हर व्यक्ति अपने आप को पूरी तरह से काम करना है जो जिसको आता है। यहाँ आपकी उड़ान को रोकने वाला कोई नहीं है। आप उड़ेंगे तो बढ़ेंगे, आप बैठे रहेंगे तो कैसे बढ़ेंगे? बैठा हुआ व्यक्ति तो बैठे ही रहता है, वो तो चार कोर बैठा लेता है अपने पास, और उड़ने वाला जो बाज होता है वो तो अपने साथ में हजारों बाजों को ले जाता है, पूरे आसमान को ढक लेता है, आसमान पर राज करता है। तो उड़ना है आपने। समण संघ उड़ने के लिए हमेशा प्रेरित करता है, बैठने के लिए कभी प्रेरित नहीं करता। इसलिए उड़ना है आपने, उड़ान भरनी है, अपने परों को फड़फड़ाइए और तेजी से निकल जाइए। हमारे पास पूरा आसमान जीतने के लिए है, मगर समय बड़ा कम है। समय को ध्यान रखते हुए हमें काम करना है। तो कुछ अड़चने आएँगी, कुछ परेशानी आएँगी। क्या परेशानी आएँगी? हमारे खुद के ही लोग जो मोह माया में फंसे हुए हैं। कैसी मोह, कैसी माया? पद की, प्रतिष्ठा की, संगठन की, संगठन से प्यार की। ये संगठन से प्यार बड़ा बुरा होता है। कोई संगठन में पदाधिकारी हो, उसके लिए वो बीस लोगों से कहे कि मेरा ये संगठन बहुत बढ़िया है, मेरा संगठन बहुत बढ़िया है, और अचानक आप उसको जाके ये कहें कि भाई संगठन का जितना काम होना था वो हो लिया, अब संगठन से कुछ नहीं मिल रहा है, अब सबको इकट्ठा होना है। तो सब इकट्ठा होने की बात तो अच्छी है, इसको तो मना नहीं करेगा, तो कहेगा मेरे इकट्ठे हो जाओ, मेरा संगठन ऐसा, मेरा संगठन वैसा। उसको कहो, भाई ऐसे संगठन बहुत हैं, उनतीस लाख संगठन है, चार लाख एक्टिवेट हैं, किस किस में इकट्ठे हो जाए हम, अब तो सारे संगठन इकट्ठे हो जाओ तो ही बात बनेगी। तो उसको चुभती है, उसको लगाव हो चुका है, उसने जो बुद्ध विहार बनाया है उससे वो चिपटता है, उसकी दीवारों से, उसकी ईंटों से चिपटता है, उसके लिए जान देने को तैयार है, संगठन छोड़ने को तैयार नहीं है। ये मुसीबत आएगी। उसको कहो कि भाई जब तक हम इकट्ठे नहीं हो जाते तब तक के लिए इसको तू सस्पेंड कर दे, छोड़ मत, थोड़े दिन के लिए टेम्परेरी लगाव छोड़ दे, छोड़ के तो देख हम बच जाएंगे, वरना तेरे ये जो ईंटें हैं ये भी मिट्टी में मिल जाएंगी और तू भी मिट्टी में मिल जाएगा, तेरे बच्चे भी मिट्टी में मिल जाएंगे, कोई बचाने नहीं आएगा। उनतीस लाख संगठन है, हम तो छह हजार सात सौ तैंतालीस जातियों से परेशान थे, अब ये उनतीस लाख संगठन को कहाँ कहाँ ढूंढे। और ये चार लाख जो एक्टिव संगठन है, चार लाख हो गए, ये जातियों की तरह काम करते हैं। जैसे संगठन अलग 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 जैसे जातियां अलग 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 बटी हुई हैं, वैसे संगठन अलग अलग नेताओं की प्रॉपर्टी हैं। लोगों ने रजिस्ट्रेशन करा रखे हैं संगठनों के, जैसे प्रॉपर्टी का रजिस्ट्रेशन कराते हैं, जैसे कार का रजिस्ट्रेशन कराते हैं, संगठन का मालिक है, जिसके नाम रजिस्टर्ड हो गया वही मालिक है, जो प्रधान है वही मालिक है। और समण संघ का तो कोई मालिक हो नहीं सकता, क्योंकि समण संघ का मालिक तो समण संघ ही है। यहाँ कोई आदमी अगर ज्यादा काम करता है तो वो ज्यादा समझदार हो गया है कि उसको बच्चे ज्यादा बचाने हैं, उसमें ज्यादा लगन आ गई है। कोई कम करता है तो ज्यादा कर लेगा, मगर काम सबका बराबर है। जो काम यहाँ ऐसा नहीं है कोई ज्यादा काम करता है तो उसकी बहुत ज्यादा मान्यता है, कोई कम, दोनों की बराबर है। कोई पहले समझ गया तो पहले ज्यादा काम करता है, कोई देर से समझ के आ रहा है तो देर में शुरू करता है, काम तो वो भी बराबर करता है। इसलिए चौबीस घंटे में चौबीस घंटे सबको काम करना है। यहाँ सारे बराबर हैं और यहाँ जीवन भर बराबर रहेंगे। यहाँ सबका सारे के सारे नर यहाँ सर हैं और सारी की सारी नारी यहाँ बहन जी हैं। यही दो इज्जत हम आपस में आपस में देते बांटते हैं। कोई बहुत बड़ा आदमी आ जाए तो वो भी हमारे लिए सर है, कोई छोटा आ जाए तो वो भी सर है, क्योंकि हमारे यहाँ छोटे बड़े सब सर होते हैं, सब बहन जी होते हैं। इस जानकारी के साथ जो दो हज़ार इक्कीस में इकतीस किया, अब हम दो हज़ार बाईस में आगे बढ़ रहे हैं, तेजी से आगे बढ़ना है। आज का दिन बहुत अच्छा है। आज के दिन मैं ये मान के चलता हूं कि जब गांव में पहुंच गए हम लोग तो अब गांव से छोटी इकाई कोई होती नहीं, अब तो घर रह गया है, और अब हम गांव तक पहुंच गए हैं तो अब हम रुकने वाले हैं नहीं। समण संघ का कंसेप्ट साधारण अगर लोग समझ गए तो फिर समण संघ का किसी बड़े आदमी को समझने में देर नहीं लगेगी। और बड़े आदमी तो पहले से ही इसको जानते हैं, वो तो मक्कर बनाए पड़े हैं, आपने समझ लिया है, वो देर सवेर आ जाएंगे। इसलिए मायूस नहीं होना है, बहुत तेजी से आगे बढ़ना है, क्योंकि एक ही हमारा सिद्धांत है, जुड़ेंगे तो जीतेंगे और जिद है जुड़ने की और जुड़ के मानेंगे और बहुत तेजी से जुड़ रहे हैं और बहुत तेजी से जुड़ेंगे। इसलिए आप सब कंसेप्ट बताना सीखें। ये जो मैं बोलता हूँ ये इसलिए बोल देता हूँ क्योंकि मैं 24 घंटे मेरे माइंड में ये रहता है, इसलिए मुझे पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ती। अगर 24 घंटे आपके मन माइंड में समण संघ रहेगा तो आप यकीन मानिए कि आप बोले कुछ भी मगर निकल के समण संघ ही आएगा। आप उल्टा भी बोलेंगे तो लोग समझ जाएंगे कि ये सीधी बात कर रहे हैं, और अगर मन में नहीं आएगा और सीधा भी बोलेंगे तो लोग समझ जाएंगे कि मन में कुछ और है और बोल कुछ और रहा है। इसलिए मन से आइए, तन से आइए और धन को अपने घर में रखिए। धन की आवश्यकता कभी लोगों को इकट्ठे के लिए होने के लिए ना जरूरत पड़ी है, ना पड़ेगी, और ना कभी जिंदगी में पब्लिक से पैसा यहाँ मांगा जाएगा ना लिया जाएगा। इस बात को सबको आप डंके की चोट पे बता सकते हैं। ये समण संघ का बेसिक प्रिंसिपल है, इसलिए सबको जुड़ना है और जुड़ना है। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
धम्मं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
Sangham saranam gacchami.
Sangham saranam gacchami.
Dutiyampi Buddham saranam gacchami.
Dutiyampi Buddham saranam gacchami.
Dutiyampi Dhammam saranam gacchami.
Dutiyampi Dhammam saranam gacchami.
Dutiyampi Sangham saranam gacchami.
Dutiyampi Sangham saranam gacchami.
Tatiyampi Buddham saranam gacchami.
Tatiyampi Buddham saranam gacchami.
Tatiyampi Dhammam saranam gacchami.
Tatiyampi Dhammam saranam gacchami.
Tatiyampi Sangham saranam gacchami.
Tatiyampi Sangham saranam gacchami.
Sadhu, sadhu.